Hello everyone, welcome to Exam Insight. कैसे आप लोग? मैं आशा करता हूँ कि आप सब लोग अच्छे होंगे। आज की तारीख है 17 जुलाई 2023। हम शुरू करते हैं आज का Current Affair. आज का सेशन शुरू करने से पहले शुरू करते हैं रिवीजन। रिवीजन है 15 जुलाई का। देखो, उज्जल उज्जल भुयान और वेंकट नारायण, ये दो जज, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में अपॉइंट किए गए हैं। राष्ट्रपति मुर्मू जी ने इसको अपॉइंट किया है। खेर पूजा फेस्टिवल ये अभी त्रिपुरा में सेलिब्रेट किया गया है। इसके अलावा और एक खर्ची पूजा फेस्टिवल है, ये भी त्रिपुरा में सेलिब्रेट किया जाता है। कुई लैंग्वेज, इसको कौन से राज्य सरकार ने, कौन से राज्य सरकार ने आठवें सूची में डालने के लिए अप्रूवल दिया है? ओडिशा ने, ठीक है। यूएनडीपी ने इंडेक्स रिलीज किया है, ग्लोबल मल्टीडायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स, ठीक है। ये कौन साझा करता है? UNDP. UP government, UP government ने दो थर्मल पावर प्रोजेक्ट लॉन्च किए, किसके साथ? National thermal power corporation NTPC के साथ। यूएसए दुनिया की मोस्ट पावरफुल मिलिट्री बनी है, ओके। भारत चौथे नंबर की पावरफुल मिलिट्री है। उसके बाद इलॉन मस्क ने रिवील किया है एक्स ए आई, ये चैलेंज करेगा किसको? ओपन ए आई को। ओपन ए आई के कौन है? सीईओ सैम अल्टमैन, ठीक है। राजीव कुमार ये अटेंड कर रहे हैं, क्या अटेंड कर रहे हैं? Executive board of association world election bodies. इसका मतलब क्या है? राजीव कुमार ये कौन है? भारत के ईसीआई, मतलब इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया। देखो आज का पहला सवाल, पहला सवाल है डे के ऊपर है। वर्ल्ड यूथ स्किल डे ये कब मनाया जाता है? वर्ल्ड स्किल यूथ डे ये माना जाता है 15 जुलाई। अगर मैं नेशनल यूथ डे की बात करूं तो ये मनाते हैं 12 जनवरी को, स्वामी विवेकानंद जी की जयंती होती है, ओके। 12 जुलाई को क्या मनाते हैं? एक नाबार्ड डे है, एक मलाला डे है। 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला डे है। अट्ठाईस जुलाई, अट्ठाईस जुलाई को क्या है? Hepatitis day. डे का डिस्कशन, डे का रिवीजन, एक एक एक। Doctor day, CA day, doctor day, CA day, GST day. उसके बाद यूएसए का इंडिपेंडेंस डे 4 जुलाई 1776, ठीक है। वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 11 जुलाई। भारत का कितना पॉपुलेशन है? लगभग 142 करोड़। मलाला डे 12 जुलाई। उसके बाद नेल्सन मंडेला डे 18 जुलाई, इनको अफ्रीका का गांधी भी बोला जाता है। उसके बाद नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे 23 जुलाई, इसी दिन ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना हुई थी मुंबई में 1927 में। इनकम टैक्स डे ये बना तो अठारह, इनकम टैक्स डे ये बना था 1860 में, 24 जुलाई को ये दिन मनाते हैं। कारगिल विजय दिवस ये कब हुआ था? वॉर उन 1999 को, 26 जुलाई। वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे 28 जुलाई। इंटरनेशनल टाइगर डे 29 जुलाई। 3167 भारत में टाइगर है, एमपी है टाइगर स्टेट और नागपुर टाइगर सिटी। अगला सवाल देखो, अगला सवाल है 2 नंबर का। आरबीआई ने अभी non banking financial company NBFC, ठीक है, उसके लाइसेंस कैंसिल किए हैं, तो कितने बैंक के लाइसेंस कैंसिल किए हैं? इसका सही जवाब क्या है? 11। 12 क्या है? टोटल नेशनलाइज बैंक है, ठीक है, 2023 की बात करूँ तो। 14 क्या है? 1969 को नेशनलाइजेशन हुआ था बैंकों का, ठीक है, 14 बैंक थे। बैंक का सवाल है, डिस्कशन आएगा बैंक का। देखो इंपॉर्टेंट एक्ट जो बैंक के बारे में है, पहला negotiable, negotiable instrument act 1881, cooperative society act 1912, reserve bank of India 1934, bank regulation act 1949, state bank of India act 1955, state bank of India subsidiary bank act 1959। जो क्या होता था पहले, एसबीआई प्लस एसबीआई के एसोसिएट बैंक पहले होते थे, मतलब बैंक ऑफ हैदराबाद था, बैंक ऑफ, अ, एसबीआई के एसोसिएट बैंक होते हैं, मतलब जैसे बैंक ऑफ हैदराबाद भी था एक वक्त, ठीक है, उसको एसबीआई में मर्ज कर दिया है। और एक्ट देखे तो DICGC, deposit insurance credit guarantee corporation act 1961 में आया था, ठीक है। इसमें भारत सरकार कितना दे रहा है, अ, इंश्योरेंस लिमिट पाँच लाख। अगर आपका पैसा बैंक में रखा है, बैंक बैंक में अगर चोरी डकैती होती है, बैंक में आग लगती है, तो पाँच लाख तक का आपको इंश्योरेंस मिल सकता है। ये बैंक के, ये आपके लिए हुआ। अगर बैंक में आग लगी तो बैंक को कितना मुआवजा मिलेगा? वो है पच्चीस लाख। बैंक को कितना मिलता है? ट्वेंटी फाइव लाख। ठीक है। NABARD, National Bank for Agriculture and Rural Development, इसके चेयरमैन कौन है? काजी केवी। ठीक है, ये बना था 1982 में। एनएचबी, नेशनल हाउसिंग बैंक, ये 1987 में बना था। SIDBI, Small Industrial Development Bank of India, Small Industrial Development Bank of India, इसका हेडक्वार्टर है लखनऊ में। ठीक है, ये स्मॉल इंडस्ट्री को लोन देता है। ये बना था 1990 में। और Security Exchange Board of India, इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। ये एक्ट आया था 1988 में और ये कब स्टार्ट हुआ था? 1992 में। इसी वक्त नेशनल स्टॉक एक्सचेंज भी स्टार्ट हुआ था। और भारत का सबसे ओल्डेस्ट ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? Bombay stock exchange. ओके, देखो खत आज तो एक्ट खत्म नहीं हो रहे करते। और आई देखो I R D A I, Insurance Regulatory Development Authority, इसके बाद है ना इंडिया भी लग गया था। ठीक है, उसके बाद I R D A I ये बना था। Okay, Insurance Regulatory Development Authority of India ये बना था 1999 में। पहले इंश्योरेंस के लिए रेगुलेटरी बॉडी नहीं होती थी, अभी उन्नीस सौ नाइनटीन नाइनटी नाइन को ये बनाई थी बॉडी। ठीक है, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, इसको बोलते हैं फेमा। फेमा एक्ट कब आया था? फेमा एक्ट कब आया था? 1999 को। उसके बाद Securitisation and Reconstruction Financial Asset Enforcement Security Interest Act, इसको शॉर्ट में बोलते हैं सरफेसी एक्ट। सरफेसी एक्ट क्या होता है? मान लो कि आपने गाड़ी का लोन नहीं दी, कंप्लीट किया है, आपने घर का लोन कंप्लीट नहीं किया है, अगर उस केस में देखो पुलिस कंप्लीट तो होती नहीं है, देखो बैंक और आप पर्सनल रिश्ता है, तो बैंक क्या करती है, आपको नोटिस भेजती है। ठीक है, नोटिस भेजने के बाद अगर उसका अच्छे से जवाब मिला तो ठीक है, अगर आपसे आपको कॉन्फिडेंस लेके अगर आप किस्तें जमा कर दोगे तो ठीक है, लेकिन वो नहीं कर पाए तो सरफेसी एक्ट के अंदर आपके ऊपर कार्रवाई होती है और आपका घर मकान जो आपने लिया है बैंक से कर्जा लेके वो बैंक जब्त कर लेता है। ठीक है, उसके बाद प्रिवेंशन मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2002, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अभी रिसेंट न्यूज़ में जब सुशांत सिंह का केस हुआ था 2020 में, तो ये एक्ट बहुत न्यूज़ में था। उसके बाद fiscal responsibility and budget management act 2003, very important. इसको शॉर्ट में क्या बोलते हैं? एफ एस बी एम। आपको एग्जाम में ये भी पूछ सकते हैं कि एफ एस बी एम में एफ क्या है, बी क्या है, एस क्या है, एम क्या है। उसके बाद गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्ट 2006, सिक्योरिटी के ऊपर कौन कंट्रोल करता है? आरबीआई, ठीक है। 26 राफेल मरीन एयरक्राफ्ट, ठीक है, इसके खरीद फरोख्त को मंजूरी किसने दी है? अगर ये सवाल आपको एग्जाम में आए तो आपको पहला मन में आएगा क्या? फाइनेंस मिनिस्टर, ठीक है। अगर मैं इसको ना बोलूँ तो आप बोलेंगे फाइनेंस सेक्रेटरी, ठीक है, पर इस दोनों का जवाब गलत है। इसका सही जवाब है डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल, ठीक है। ये एक काउंसिल होता है, ये खरीद फरोख्त ये फाइनल करता है, ये लोग डिसीजन लेते हैं। कौन है? निर्मला सीतारमन फाइनेंस मिनिस्टर है, ये टी सोमनाथ ये फाइनेंस सेक्रेटरी है, ठीक है। ये मिलके डिसीजन लेते हैं और ये डिसीजन लेते हैं और फाइनल अप्रूवल कौन करता है? आ, समझो कि अकाउंटिंग पार्ट कौन देखता है? Defence acquisition council. अगला सवाल देखो चौथे नंबर का, समर्थ स्कीम, ठीक है, समर्थ स्कीम अभी इंप्लीमेंट की है, 43 न्यू पार्टनर्स इसमें ऐड किए हैं, तो ये कौन से मिनिस्ट्री ने ये स्कीम लॉन्च की है? समर्थ स्कीम। ऑप्शन देखो तो होम, देखो होम अफेयर्स ने कौन सी स्कीम की थी? Village defence guard, vibrant village programme. Social justice ने कौन सी की थी? Namaste scheme, seed schemes. Textile की, टेक्सटाइल की क्या स्कीम है? समर्थ स्कीम। और कौन सी है? पीएम मित्रा और समर्थ स्कीम। ये दोनों स्कीम कहाँ से है? टेक्सटाइल मिनिस्ट्री ने लॉन्च की है, एमएसएमई मिनिस्ट्री ने लॉन्च की है लीन स्कीम, ठीक है। इसके मिनिस्टर कौन है? नारायण राणे। वो नारायण राणे जो सिंधुदुर्ग से आते हैं।
स्कीम की बात आई तो स्कीम के ऊपर रिवीजन आएगा। PM Shri scheme, PM Shri scheme क्या है? School for rising India. PM Mitra scheme किस लिए? टेक्सटाइल के लिए। पीएम स्वनिधि स्कीम किस लिए? Street vendor Atmanirbhar solar power plant के लिए। किसान ऊर्जा एवं उत्थान महाअभियान। पीएम प्रणाम स्कीम किस लिए है? फर्टिलाइजर के लिए। MNREGA Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme. उसके बाद पीएम मिस्ती स्कीम, मिस्ती स्कीम किस लिए? मैंग्रोव्स के लिए। और पीएम, अ, स्टेम स्कीम, स्टेम क्या है? Science, technology, engineering and mathematics. Okay, यहाँ लिखा है सब कुछ। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है 28 जुलाई को इंटरनेशनल हेपेटाइटिस डे ये मनाते हैं। ओके, दूसरा स्टेटमेंट है हेपेटाइटिस ये एक बैक्टीरियल डिसीज है, बैक्टीरिया से होता है। इसका स्टेटमेंट 1, 2, बोथ या नन ऑफ दिस, इस तरह से आप जवाब दीजिए, कमेंट करना है आपको। पांचवा सवाल देखो, बुक्स के ऊपर है, समझे। Prism ancestral abode rainbow before Chandrayaan 3, ठीक है, ये किसने लॉन्च किया है, ये बुक रिलीज किसने किया है? इसका सही जवाब क्या है? विनोद मनकारा। सलमान रश्दी की बात करूँ तो इन्होंने बुक लिखी है रिसेंटली 2023 की, विक्ट्री सिटी। रस्किन बॉन्ड की बात करूँ तो इन्होंने एक दो महीने पहले बुक लिखी थी द गोल्डन ईयर्स। ए के भट्टाचार्य की बात करूँ तो इन्होंने रिसेंटली बुक लिखी थी, कौन सी? India's finance minister. बुक्स का डिस्कशन देखो, Anita Bharat Shah colours of devotion, Ruskin Bond golden years, Rupa Rai Yoga Sutra for children, Salman Rushdie victory city, life well spend Satish Chandra, India's finance minister A K Bhattacharya. ये इंपॉर्टेंट है, सब इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैं स्टार कर रहा हूँ वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मेड इन इंडिया 75 ईयर अमिताभ कांत, वही अमिताभ कांत है जो नीति आयोग के सीईओ रह चुके थे 2015 में। अमिताभ घोष एसीसी के सबसे फेवरेट ऑथर है। स्मोक एंड एशेस ये किताब इन्होंने लिखी है। छठवां सवाल देखो, छठवां सवाल क्या कह रहा है, आसियान का कॉन्फ्रेंस ऑन ट्रेडिशनल मेडिसिन, ये मीटिंग, ये कॉन्फ्रेंस कौन होस्ट कर रहा है? देखो आसियान, इसमें कितने देश आते हैं? 10 देश आते हैं, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर है जकार्ता में, इंडोनेशिया में।
India is not part of ASEAN, ठीक है। पर इसका सही जवाब क्या है? इंडिया। और कुछ बॉडी की बात करूं तो देखो BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa. South Africa में ही 2023 का ब्रिक्स होने वाला है। अगर एससीओ की बात करूँ तो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसकी 2023 की मीटिंग कहाँ पे होने वाली है? इंडिया में होने वाली है। उसके बाद जी ट्वेंटी मीटिंग कहाँ पे होने वाली है? इंडिया में होने वाली है। उसके बाद जी सेवन कहाँ पे हुआ? देखो जी सेवन कहाँ पे हुआ? जापान में, 2023 का, जिसमें मोदी जी को भी इन्वाइट किया गया था। SCO India, G twenty India, NATO Lithuania, ये 1949 में बना था। ब्रिक्स साउथ अफ्रीका 2023 की बात करूँ तो इसका ब्रिक्स का बैंक कौन सा है? न्यू डेवलपमेंट बैंक, इसके प्रेसिडेंट है दिल्मा रूसेफ। आसियान जिसका भारत पार्ट नहीं है, जिसका भारत सदस्य नहीं है, ये बना था 1967 को, जिसका हेडक्वार्टर है जकार्ता में। कॉप 18, कॉप 28, ये मीटिंग कहाँ पे होने वाली है? दुबई में। दुबई वही जगह है जहाँ पे बायोलॉजी ओलंपियाड संपन्न हुए, जिसमें भारत ने किया टॉप। अगला सवाल देखो, अगला सवाल देखो, first Arab country to get observer status in Asian Pacific money laundering. ये कॉन्फ्रेंस हो रहा है, इसमें ऑब्जर्वर स्टेटस दिया है पहली अरब कंट्री को। तो देखो अरब कंट्री की बात करूं, अरब कंट्री क्या है? देखो ये सब जगह है ना, इनको अरब कंट्री बोला जाता है, ठीक है। Mauritania, Morocco, Algeria, Libya, Egypt, Sudan, Syria, Iraq, Sudan, अम-, Oman, Yemen और Somalia. Iran not part of Arab, समझे?
इसका सही जवाब क्या है? यूएई। टर्की की बात करूँ तो टर्की भी पार्ट नहीं इसका। Turkey one of the developed state है, Turkey one of the developed country है पूरे दुनिया में। मुस्लिम कंट्री की बात करूँ तो सऊदी अरबिया पैसे के मामले में अच्छा है, भारत के साथ इसने डील भी की है 100 बिलियन डॉलर की नॉन ऑयल ट्रेड। ये देखो कुछ अरब कंट्री कौन सी है, देखो अरब वर्ल्ड में कितना कंट्री है टोटल 22 कंट्री है, ठीक है, जो मिडल ईस्ट में आती है और नॉर्थ अफ्रीका में आते हैं। यहाँ पे देखो ये मिडल ईस्ट का पार्ट है, ये पार्ट है मिडल ईस्ट का और ये पार्ट है नॉर्थ अफ्रीका का। Algeria, Bahrain, Comoros Island, Djibouti, Egypt, Iraq, Jordan, Kuwait, इस तरह से 22 देश इस, इसमें आते हैं। यहाँ पे कितना कंट्री है अरब में? 22 कंट्री है। अगर मैं आपको सवाल पूछूं एशिया में कितना कंट्री है टोटल? 48। अफ्रीका में कितना कंट्री है टोटल? 54। नॉर्थ अमेरिका में कितना कंट्री है? 23। साउथ ऑफ अमेरिका में 12, यूरोप में 51, ऑस्ट्रेलिया में 13। ये ऑस्ट्रेलिया एक कॉन्टिनेंट भी है, मान लो कि ये ऑस्ट्रेलिया है, यहाँ पे न्यूजीलैंड है, लेकिन इसके बाजू में जो कुछ कुछ कंट्री है ये ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट में आते हैं। ऑस्ट्रेलिया खुद देश है और ये एक कॉन्टिनेंट भी है। ऑस्ट्रेलिया के कौन है प्रेस पीएम कौन है? एंथनी अल्बानिस। आठवां सवाल देखो, फ्रांस का हाईएस्ट अवार्ड, फ्रांस का सर्वोच्चम हाईएस्ट अवार्ड ये रिसेंटली किसको दिया गया है? फ्रांस का हाईएस्ट अवार्ड ये पहले भारतीय को दिया गया है। इसका सही जवाब क्या है? नरेंद्र मोदी जी। फ्रांस के कौन है प्रेसिडेंट, कौन है? Emmanuel Macron. ओके, ये बेस्टल डे परेड के लिए चीफ गेस्ट बुलाया था मोदी जी को, उसके बाद उनको फ्रांस का हाईएस्ट अवार्ड दिया गया है। आपको पता है ये इंटरनेशनल सोलर अलायंस ये दो देशों ने शुरू किया है 2015 में। किसने? इंडिया एंड फ्रांस। इसको शॉर्ट में बोलते हैं आईएसए, इंडिया प्लस फ्रांस।
द्रौपदी मुर्मू जी की बात करूँ तो यहाँ पे लिखा है, हाँ देखो, द्रौपदी मुर्मू जी को सूरीनाम का हाईएस्ट अवार्ड मिला है। ये भी अफ्रीका एक अफ्रीका का एक कंट्री है। मोदी जी को Bhutan, Papua New Guinea, Egypt, Fiji, इन चारों का हाईएस्ट अवार्ड मिला है। ऐसे तो बहुत सारे कंट्री का मिला है हाईएस्ट अवार्ड मोदी जी को, लेकिन ये 2022 और 2023 के बीच में मिला है, तो ये एग्जाम में आ सकते हैं आपको। Harmanpreet Kaur Wisden cricketer of the year, Shankar Mahadevan Birmingham university की तरफ से डॉक्टरेट मिली है। Mirabai Chanu BBC India sports woman of the year, Ratan Tata Australia का हाईएस्ट सम्मान मिला है। उसके बाद एन चंद्रशेखर जो टाटा के चेयरमैन है, इनको फ्रांस का हाईएस्ट अवार्ड मिला है। मैरी कॉम को global Indian icon of the year मिला है यूके इंडिया की तरफ से। इसी के साथ हमारा सेशन समाप्त होता है। Daily current affair वीडियो के लिए नीचे दे नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और daily current affair अपडेट के लिए बेल आइकॉन को हिट कीजिए। और आपसे एक दरख्वास्त है कि आप कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आपका दिन शुभ रहे।